हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपनी यूट्यूब चैनल exam Tak warriors में। दोस्तों बहुत ही बच्चों का डिमांड आ रहा था, सर क्लासेज स्टार्ट करिए। दोस्तों NBE की क्लासेज स्टार्ट करिए, DDE की क्लासेज स्टार्ट करिए, ucil की क्लासेज स्टार्ट करिए। तो मैंने क्या सोचा कि टॉप 1500, जी हाँ दोस्तों, टॉप 1500 GK GS and GK GS और करंट अफेयर और साइंस के साथ 1500 हिंदी और इंग्लिश में क्लासेज आप सभी के सामने 1500 क्वेश्चन का अपने जो है चैनल पर ला, ला रहा हूँ, ठीक है ना। और दोस्तों टॉप 100 मैथ का क्वेश्चन कराऊंगा जो कि सारे एग्जाम्स के लिए यूजफुल, यूजफुल होगा, खास करके NBE के लिए काफ़ी स्पेशल होने वाला है, ठीक है ना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और दोस्तों ज़्यादा बातचीत नहीं करने हैं। और दोस्तों देखिए जीके पढ़ रहे हैं ना, तो सारे ऑप्शन को हमें हटा ही देना है, कच्चा चबा जाना सारे ऑप्शन को। चलिए लाइक कर दीजिए और जो भी चैनल पर ना सब्सक्राइब करना ना भूलें, ये आपकी जिम्मेदारी कि चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आपके पास पहुंचे, वो आपकी जिम्मेदारी है, आप समझिए। भारतीय विज्ञान अनुसंधान कहाँ स्थित है? Indian Institute of Science is situated in. दोस्तों ऑप्शन में कर्नाटक भी दे सकता है, ध्यान रहे। तो दोस्तों कर्नाटक के बेंगलुरु में ये स्थित है। कहाँ पर स्थित है? कर्नाटक के बेंगलुरु में भारतीय विज्ञान संस्थान। संस्थान से रिलेटेड क्वेश्चन पूछता आप लोग उसको क्लियर कर लीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा मकबरा तुगलक युग, युग की विशिष्ट रचना है? दोस्तों कहने का ये मतलब है जो तुगलक युग था उसमें इसमें से कौन सा चीज बना था? होशंग, होशंग शाह का मकबरा बना था, या हुमायूं का, या हजरत निजामुद्दीन औलिया का मकबरा। तो एकदम हम हजरत निजामुद्दीन औलिया के मकबरे की तरफ चले जाएंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका दोस्तों करेक्ट आंसर है। दोस्तों ये जो मकबरा था ना, यह चौकोर आकार का इस तरीके से था, चौकोर आकार का था, और उसमें ऊर्ध्वाधर जो है काली काली सीढ़ी, काली काली ऊर्ध्वाधर इस तरह से पट्टी भी लगी हुई थी, ठीक है ना, इस तरीके से पट्टी भी लगी हुई थी, ये काली काली, आप लोग इसको थोड़ा समझ लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस वंश ने द्रविड़ वास्तुकला के विकास में पर्याप्त योगदान दिया था? ऑप्शन आपके यहाँ पे है। तो द्रविड़ वास्तुकला में चोल ने ज़्यादा दिया था, या चालुक्य, या होयसला, या ऊपर के सभी। तो हम यहाँ पे ऑप्शन की बात करने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी, ये तीनों के तीनों जो थे ना, यह तीनों के तीनों जो है द्रविड़ वास्तुकला में योगदान दिए थे, अच्छे से समझ लीजिएगा। अगला क्वेश्चन, महाराणा प्रताप के घोड़े का क्या नाम था? What was the name of the horse of Maharashtra Maharana Pratap? तो ये चीज़ तो सबको पता है दोस्तों कि महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम चेतक था, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या है करेक्ट आंसर। दोस्तों क्वेश्चन कॉपी में नोट करते रहिए और एक कॉपी बना लीजिए और उसको स्टडी करिए, ठीक है ना। और, अ, सारे बुक्स के लिए जो है NBE के बुक्स के लिए मैं वीडियो जल्द लाने वाला हूँ। तो महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम था दोस्तों चेतक। ऐसा माना जाता है कि उसने घायल होने के बावजूद, अगर वो घायल होने के बावजूद महाराणा प्रताप की लड़ाई में जो है उनको, अ, हेल्प किया था। अगला क्वेश्चन, विश्व क्षय रोग दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड टीबी डे। देखो दोस्तों ट्यूबरक्लोसिस बोलते हैं, टीबी का फुल फॉर्म होता है ट्यूबरक्लोसिस। तो यहाँ पे हम बात करने हैं 18 फरवरी सही आंसर है, या 20 अगस्त या 24 मार्च या 6 दिसंबर। तो दोस्तों यहाँ पे हम ऑप्शन नंबर बी के साथ जाने वाले हैं, यानी कि जो है विश्व क्षय दिवस 24 मार्च को मनाया जाता है। कब दोस्तों? 24 मार्च को विश्व क्षय दिवस मनाया जाता है, ये समझ लीजिए। अब यहाँ सोचेंगे सर 20 अगस्त को, तो दोस्तों 20 अगस्त को सद्भावना दिवस के रूप में मनाया जाता है। किसके दिवस में? सद्भावना दिवस। 6 दिसंबर को दोस्तों, 6 दिसंबर को डॉक्टर अंबेडकर महापरिनिर्वाण दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है ना। अच्छे से आप लोग समझ, इस देखिए दोस्तों, आप ऑप्शन को जब तक नहीं टच करेंगे ना, अब देखिए एक क्वेश्चन से जो आपको तीन क्वेश्चन वहां पर मैंने बताया, तो ऑप्शन को टच करना एकदम जरूरी है। ऐसे मैं नहीं पढ़ा तो बस ऐसे ऐसे ट्रिक लगाते चला गया दोस्तों, गलत बात है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन यही था दोस्तों, प्रथम अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच कब और किसके बीच खेला गया, यही क्वेश्चन है। तो प्रथम अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच भारत या ऑस्ट्रेलिया के बीच खेला गया, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच, रूस और फ्रांस, संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा। तो दोस्तों आप लोग जानते हैं कि संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा तो एकदम नहीं खेलते, कट कर दीजिए। रूस और फ्रांस तो खेलते ही नहीं, इसको भी कट कर दीजिए। अब यहाँ पे ऑप्शन हमारे पास दो बचे हुए हैं, भारत और इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया और ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड। आपको पता है क्रिकेट का जन्मदाता इंग्लैंड को माना जाता है, तो कहीं ना कहीं इंग्लैंड ही ने खेला होगा, तो इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया क्या है दोस्तों, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पे इसके के साथ हम जाने वाले हैं, ठीक है ना। अब बताइए कैसा लग रहा है, अच्छे से ऑप्शन को कट कर दी, कच्चा चबा जाइए, ठीक है। अगला क्वेश्चन, पक्षियों के अध्ययन को किसके रूप में जाना जाता है? The study of birds is known as ornithology, ornithology, osteology या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों एंथोलॉजी में हम क्या करते हैं, एंथोलॉजी में हम स्टडी करते हैं दोस्तों फूलों का। किसका अध्ययन करते हैं? फूलों का। ऑर्निथोलॉजी में हम अध्ययन करते हैं दोस्तों, हम पक्षियों का जो अध्ययन करते हैं वो ऑर्निथोलॉजी में करते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर है। अब आप सोचेंगे सर ऑस्टियोलॉजी के तहत किसका अध्ययन होता है, तो दोस्तों बोन्स का। किसका? बोन्स का। बोन्स मतलब होता है हड्डी। तो ऑस्टियोलॉजी, देखिए एक क्वेश्चन से तीन क्वेश्चन तैयार हो रहा है, एंथोलॉजी फूलों, आर्थियोलॉजी पक्षी और ऑस्टियोलॉजी हड्डियों का, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, यूएई की मुद्रा है दोस्तों, what is the currency of UAE? Shekel, dirham, टका और दीनार। आंसर दीजिए दोस्तों। सेकेल कहाँ की मुद्रा दोस्तों? इजराइल की। अच्छे से समझ लीजिए, सेकेल कहाँ की मुद्रा? इजराइल की। टका कहाँ की मुद्रा है? बांग्लादेश की। दीनार कहाँ की मुद्रा? जॉर्डन की। तो बचा क्या? यूएई, तो अर्थात यूएई की मुद्रा दोस्तों है दिरहम। आंसर नंबर सी चला जाएगा आपके साथ आंसर। दोस्तों जो ऑप्शन बता रहा हूँ ना वो भी काफी इंपॉर्टेंट, वो भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन, टाइटेनिक जहाज किस देश से संबंधित है?
Titanic belongs to which country, which country? London से या फ्रांस से या इंग्लैंड से या आयरलैंड से। जो टाइटेनिक जहाज है दोस्तों, इसका जो निर्माण था ना बेलफास्ट आयरलैंड में किया गया। कहाँ पे किया गया? बेलफास्ट आयरलैंड में किया गया। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। यह उत्तरी अटलांटिक, कहाँ पर? यह उत्तरी अटलांटिक महासागर में 1912 में न्यूयॉर्क शहर की अपनी पहली यात्रा के दौरान दोस्तों डूब गया था। 1912 में इसने न्यूयॉर्क, जो कि जो इस समय अमेरिका में है, वहाँ जब यात्रा किया तो डूब गया था, इसलिए इसका नाम इंपॉर्टेंट है। अगला, पश्चिमी घाट से निकलने वाली नदी है the river that originate from the Western Ghats, यानी कि पश्चिमी जो है कौन सी ऐसी नदी है जो पश्चिमी घाट से निकलती है। तो दोस्तों पश्चिमी घाट का मतलब क्या, जैसे यहाँ नक्शा बना हुआ है ना इंडिया का जो भी मैप बनता है, तो ये पूर्वी ये पश्चिमी, इधर से कौन सी नदी उधर से यहाँ पे आती है, ठीक है ना। अब यहाँ पे ताप्ती है, यानी कि पश्चिमी घाट से कौन सी नदी निकलती है, ताप्ती या रावी या कावेरी या नर्मदा। देखते हैं कौन सा आंसर सही होता है। तो दोस्तों बात करने वाले हैं, कावेरी जो नदी होती है ना वही पश्चिमी घाट से निकलती है। कावेरी नदी दोस्तों पश्चिमी घाट से निकलती है। अब देखिए ऑप्शन को देखते हैं। ताप्ती ताप्ती की उत्पत्ति दोस्तों सतपुड़ा श्रेणी से हुई। कहाँ से? सतपुड़ा श्रेणी से। रावी की उत्पत्ति दोस्तों चंबा से हुई है और नर्मदा की उत्पत्ति अमरकंटक से हुई है। पश्चिमी घाट से निकलने वाली नदियां और भी हैं, उसको भी समझ लिए दोस्तों, केवल अकेली नदी नहीं है कावेरी। पश्चिमी घाट से निकलने वाली नदियां समझ लीजिए दोस्तों, अच्छे से समझ लीजिए। एक है कृष्णा, एक है कावेरी, एक है गोदावरी और एक है तुंगभद्र। ये चार और नदी हैं, ये चार नदियां हैं जो पश्चिमी घाट से निकलती हैं। आपको ठीक याद है डबल के जी टी, क्या याद करना है? डबल के जी टी। के मतलब कृष्णा, के मतलब कावेरी, जी मतलब गोदावरी, टी मतलब तुंगभद्रा। अब जैसे आप देखिए डबल के आपने याद कर लिया, आपको पता होना चाहिए दोस्तों होता है जी एस टी लगा होता है, तो यस हटा दीजिए, टी आपका पता चल जाएगा। तो बस इस तरीके से याद कर लीजिए। अगला क्वेश्चन, आरबीआई का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष में किया गया था? RBI was nationalised in which year? जो आरबीआई का राष्ट्रीयकरण हुआ था दोस्तों, हुआ था एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास में। कब हुआ था दोस्तों राष्ट्रीयकरण? एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास। यहाँ पे ऑप्शन नंबर उनचास का कोई दिया है? जी हाँ दोस्तों 1949 दिया है। ऑप्शन नंबर बीस का क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। यह भारत का केंद्रीय बैंकिंग संस्थान है जो आंध्र ये है ना दोस्तों, ये सेंट्रल बैंक है। कैसा बैंक है दोस्तों? Central bank. अगला क्वेश्चन, भारत के रुपया 2000 के नोट के पीछे कितनी भाषाएं छपी हुई हैं? जो भारत का नया नोट 2000 का आया ना, उसमें कुल कितनी भाषाएं छपी हुई हैं? तो हिंदी और अंग्रेजी सहित दोस्तों 17 भाषाएं छपी हुई हैं। हिंदी, हिंदी और अंग्रेजी सहित दोस्तों कितनी भाषाएं हैं? 17 भाषाएं जो है छपी हुई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है। What is the capital of Arunachal Pradesh? Guwahati, Itanagar, Dispur और गंगटोक। दोस्तों हम बात करेंगे यहाँ पे असम की राजधानी दिसपुर, असम की राजधानी दिसपुर, सिक्किम की राजधानी गंगटोक, ठीक है दोस्तों।
तो यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश की, ये देखिए अरुणाचल प्रदेश की राजधानी दोस्तों, यहाँ पे हम चले जाएंगे ऑप्शन नंबर सी के साथ, यानी कि ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? ईटानगर है। तो समझ रहे होंगे, वीडियो को दोस्तों लाइक कर दीजिए, और इतना मेहनत से आप सभी के लिए वीडियोज बनाई जाती है तो आपका फर्ज है शेयर करना और लाइक करना, ठीक है ना दोस्तों। अगला क्वेश्चन, यूनेस्को का मुख्यालय है। दोस्तों यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? तो यूनेस्को का मुख्यालय दोस्तों पेरिस फ्रांस में है। कहाँ पर? UNESCO is headquarter in France के पेरिस में स्थित है। तो यह क्या करता है? संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन, यह जो है शैक्षिक वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन है जो सारी चीज़ों को देखता है, ठीक है ना। यह एक संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है, संयुक्त राष्ट्र की दोस्तों एक विशेष एजेंसी भी है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी सबसे बड़े ताजे पानी की झील है? Which of the these is the largest fresh water lake? ताजे पानी, ताजे पानी की झील, वो भी वर्ल्ड की। तो दोस्तों एक ही झील आप सभी के नाम में दिमाग में आना चाहिए, बैकाल झील। क्या दोस्तों? बैकाल झील दुनिया की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है। ये स्थित कहाँ है दोस्तों? साइबेरिया में। कहाँ पर? साइबेरिया में। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है, साइबेरिया में। और इसका सबसे गहरा बिंदु यानी कि सोलह सौ सैंतीस मीटर गहरा, इसको ऐसे बोल सकते हैं। पूछ लिया इसका सबसे गहरा गहरा बिंदु कितने मीटर पे है, तो सोलह सौ सैंतीस मीटर पर। मल, मलावी झील जिसे झील न्यासा भी कहा जाता है, तंजानिया में स्थित है। यह मलावी झील की बात अगर पूछता है तो यह तंजानिया में स्थित है। एरी झील कहाँ है? तो उत्तरी अमेरिका की चौथी सबसे बड़ी झील है। लाडोगा झील दोस्तों रूस में स्थित है और मीठे पानी की झील है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से कंप्यूटर डिवाइस का सर्वाधिक उपयोग किया जाता है? Which of the following is the most widely used computer device? तो यहाँ पे आंतरिक hard disk, internal hard disk का दोस्तों सबसे ज़्यादा यहाँ पे यूज किया जाता है, ठीक है ना। पेन ड्राइव ये तो बाहरी है, हार्ड डिस्क ये भी फ्लॉपी, ये सब बाहरी डिस्क है, इसको कोई मतलब ही नहीं है। अगला, कौन सा कथन मान्य है? One K B equal to one zero two four bytes, one M B two zero four eight, one M B one kilo, ये ऑप्शन दे रखा है। तो दोस्तों एक के बी में एक हज़ार चौबीस बाइट्स होता है, इसको याद कर लीजिए ना। ये कंप्यूटर से रिलेटेड बहुत ही गजब का क्वेश्चन है, पूछा जाता है कि एक के बी में कितने बाइट्स होते हैं, तो एक हज़ार चौबीस बाइट्स होती है, ठीक है दोस्तों। अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगला क्वेश्चन, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में फाइल, एडिट, व्यू आदि स्टैंडर्ड टूल बार में प्रदान किए गए या मेनू बार में या फॉर्मेटिंग या स्टेटस बार में, कहाँ पे प्रदान किए गए हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे मेनू बार जो इसका दोस्तों सही आंसर है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में फाइल, एडिट, व्यू आदि सारी चीज़ें आप देखते होंगे ना कि जब कंप्यूटर को ओपन करते हैं तो जो पूरा फ्लैप दिखता है वो मेनू बार कहलाता है, ठीक है ना। मेनू बार एक क्षैतिज पट्टी है जो आमतौर पर शीर्षक पट्टी के नीचे स्क्रीन के शीर्ष पर स्थित होती है, जिसमें ड्रॉप डाउन मेन्यू होता है। इस तरीके कंप्यूटर खोलने पता चल जाएगा। अगला, यदि एक कण एक समान गोलाकार खोल के अंदर है तो कण पर गुरुत्वाकर्षण बल होगा। बेहतरीन सा क्वेश्चन, ठीक है ना दोस्तों। यदि एक कण एक समान गोलाकार, समान गोलाकार खोल के अंदर है तो क-, अ, जो कण का गुरुत्वाकर्षण बल होगा ये तो एकदम जीरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? जीरो हो जाएगा। क्यों? क्योंकि द्रव्यमान के गोलाकार खोल के अंदर एक बिंदु द्रव्यमान पर शून्य गुरुत्वाकर्षण बल जो है, अ, रिएक्ट करता है, यानी कि जीरो रहेगा। अगला, एक्सरे की खोज किसने की? Who discovered the X-rays. दोस्तों एक्सरे की खोज की यहाँ पे रॉन्टजन ने। किसने की? अ, डब्ल्यू के रॉन्टजन। किसने दोस्तों? डब्ल्यू के रॉन्टजन ने एक्सरे की खोज की। अब बात करेंगे जे जे थॉम्सन, ये तो आपको पता है जे जे थॉम्सन इलेक्ट्रॉन की खोज किए थे, इसमें तो कोई दिक्कत है नहीं। दोस्तों वीडियो को एंड करते हैं, जो 20 क्वेश्चन है उसको आप कल देखेंगे, ठीक है ना। लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thanks for full watching.